नमस्कार दोस्तों, मैं सतीश सुमन आपके अपने YouTube channel shreshth bharat में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे संविधान और संविधान में पढ़ेंगे हम मौलिक अधिकारों के बारे में। तो जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक कर दें ताकि हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो आते हैं अपने टॉपिक पर, पढ़ेंगे हम मौलिक अधिकार। अगर प्रश्न आता है कि मौलिक अधिकार संविधान के किस भाग में दिए गए हैं तो वो है भाग तीन के अंतर्गत, ठीक है। और अगर प्रश्न आता है कितने अनुच्छेद में है तो वो है अनुच्छेद बारह से लेकर अनुच्छेद पैंतीस तक मौलिक अधिकारों का उल्लेख किया है, जिसमें छह प्रकार के मौलिक अधिकार दिए गए हैं। तो पहला है समता का अधिकार, समता का अधिकार ये दिए गए हैं अनुच्छेद 14 से लेकर अनुच्छेद 18 तक, ठीक है। तो पहला मौलिक अधिकार कौन सा है? समता का अधिकार, जो कि अनुच्छेद 14 से लेकर अनुच्छेद 18 तक है। दूसरा मौलिक अधिकार है स्वतंत्रता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार ये अनुच्छेद है 19 से लेकर 22 तक, ठीक है। तीसरा मौलिक अधिकार है शोषण के विरुद्ध अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार ये अनुच्छेद है 23 से लेकर 24 तक, ठीक है। चौथा मौलिक अधिकार है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, जो अनुच्छेद 25 से लेकर 28 तक दिए गए हैं। चौथा कौन सा है? धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, ये दिए गए हैं अनुच्छेद 25 से लेकर 28 तक। पांचवा अधिकार है संस्कृति एवं शिक्षा के संरक्षण का अधिकार, अधिकार ये दिए गए हैं अनुच्छेद 29 और 30 में। ठीक है, और छठवां और अंतिम मौलिक अधिकार है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ये दिया गया है अनुच्छेद 32 में। ठीक है, तो छह प्रकार के मौलिक अधिकार हैं। पहला है समता का अधिकार, जो है 14 से अनुच्छेद 18 तक। दूसरा है स्वतंत्रता का अधिकार, वो है 19 से लेकर 22 तक। तीसरा है शोषण के विरुद्ध अधिकार, वो है 23 से 24। चौथा है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, वो है 25 से लेकर 28 तक। पांचवा है संस्कृति और शिक्षा का अधिकार, वो दिया गया है 29 और 30 में। संवैधानिक उपचारों का अधिकार दिया गया है अनुच्छेद 32 में। ठीक है, तो ये छह प्रकार के मौलिक अधिकार दिए गए हैं संविधान में। इसके अलावा जान लें, एक सातवां मौलिक अधिकार भी था जिसे संपत्ति का अधिकार कहा जाता है, जिसको 1978 में 44 में संविधान संशोधन के दौरान 300 क में शामिल कर दिया गया, यानी कि वो मौलिक अधिकार से हटाकर अब वह विधिक अधिकार यानी कि कानूनी अधिकार बना दिया गया। अब पढ़ेंगे हम कि समता के अधिकार में कितने प्रकार के मौलिक अधिकार दिए गए हैं, यानी कि 14 से 18 तक हैं तो पांच प्रकार के मौलिक अधिकार दिए गए हैं। पहला है समता का अधिकार, जो अनुच्छेद 14 से लेकर 18 तक दिया गया है, जिसमें पढ़ेंगे हम पांचों प्रकार के अधिकार जो समता के अधिकार में दिए गए हैं। तो पहला है अनुच्छेद 14 में, वो है विधि के समक्ष समता और विधि का समान संरक्षण। तो मतलब क्या है इसका? तो मतलब यह है कि प्रत्येक व्यक्ति कानून की नज़र में समान होगा। तो पहली लाइन का अर्थ यह है कि प्रत्येक व्यक्ति कानून की नज़र में समान होगा। और दूसरा है विधि का समान संरक्षण, इसमें भी प्रत्येक व्यक्ति को कानून का समान रूप से संरक्षण मिलेगा। तो इसमें एक शब्द आता है कि प्रत्येक व्यक्ति, शब्द क्या है? प्रत्येक व्यक्ति।
इस अनुच्छेद में शब्द है प्रत्येक व्यक्ति, यानी कि भारत के भूक्षेत्र के अंदर जो भी लोग रहेंगे, जो भी व्यक्ति रहेगा, उसे इस तरह की समता का अधिकार दिया गया है, चाहे वो भारतीय हो चाहे वो विदेशी हो। बाकी जो अनुच्छेद हैं 15, 16, 17, 18, उसमें प्रत्येक नागरिक को कहा गया है, यानी कि बाकी जो अनुच्छेद हैं उसमें कहा गया है प्रत्येक नागरिक, लेकिन इसमें कहा गया है प्रत्येक व्यक्ति। इसका मतलब यह है कि जो विदेशी हो, विदेशी मूल का रहने वाला हो और जो भारत में निवास कर रहा हो, उसको भी कानून की नज़र में समान संरक्षण दिया जाएगा, उसको भी समान माना जाएगा। लेकिन इसका अपवाद क्या है? इसका अपवाद ये है कि अनुच्छेद 361 के तहत भारत के राष्ट्रपति, राज्यों के राज्यपाल, न्यायाधीश को इनसे अलग समझा जाएगा, यानी कि उनको कुछ विशेष अधिकार दिए जाएंगे आम नागरिक के अलावा, और ऐसा उनको विशेष स्थिति, विशेष पद और विशेष जिम्मेदारियों के कारण दिया जाता है, जिससे वह देश के प्रति अपनी जिम्मेदारियों का, अपने कर्तव्यों का समुचित निर्वहन कर सके।